पुलिस की गिरफ्त में दिखाई दे रहा ये शक्त धरसल 50 साल का बुजुर्ग है मगर इसकी कर्दू थुरेंगे तो शायद इसकी शकल से ही नफरत करने लगेंगे पूरा मामला भादूर गड़का है जहां इस आत्मी ने अपने घर में सफाई करने आने वाली महिला की बेटी को फवस का शिकार बना लिया जो अभी महस 13 साल की थी परिजनों के वारदात का पता तब चला जब बच्ची के पेट में अचानक तर्दोफुना शुरू होने लगा जिसके बाद उसे आस्पताल में ले जाकर जाच कराई गई जिसके बाद बच्ची से पूछताच की गई तो उसने अपनी आपीती बताई जाच कराई गई तो पता चला के 13 साल की मासूम बेटी गर्पती है जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को किरफ़तार कर लिया किरफ़तार आरोपी से जब पूछताच की गई तो उसने दुर्शकरम की बात कबूल कर ली है बता दे बेड़त बच्ची की मा आरोपी के घर साफ सफाई का काम करती थी एक दिन बच्ची अकेली उसके घर चली गई और आरोपी ने उसके अकेले होने का फायदा उठा कर वारदात को अंजाम दे दिया तब से पहले पुलिस आरोपी का मेडिकल कराएगी और उसके बाद उसे कोट में बेश कर आगी की कारवाई करेगी भादुरगर से प्रविन कुमार धनकर पंजा के स्ट्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद